हेलो एवरीवन, अभिव्यक्ति परिवार में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं 20 जुलाई के करंट अफेयर के बारे में, यानी कि आज के दिन ही एग्जाम की दृष्टि से कौन-कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट रही है उन सभी पे हम चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, और हम अध्ययन कर रहे हैं, देखो क्विज बेस्ड स्टडी कर रहे हैं। क्विज बेस्ड स्टडी का मतलब क्या है कि हम पहले क्या करेंगे, करंट में जो भी मुद्दा रहा है, जो भी टॉपिक रहा है, उससे संबंधित पहले क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद उस क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से हम एक होलिस्टिक स्टडी करते हैं। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। देखो, हाल ही में चर्चित घग्गर नदी पर स्थित ओटू बांध कहाँ स्थित है? ठीक है, तो ओटू बांध ये चर्चा का मुद्दा रहा है, जो कि कहाँ पर स्थित है, घग्गर नदी पर स्थित है। ठीक है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये कहाँ स्थित है, यानी कि कौन से राज्य में स्थित है। तो चार राज्य दिए गए हैं, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान। इन चार में से ओटू बांध कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो जो हमारा सही आंसर है वो ये है कि हरियाणा में स्थित है। ठीक, और हरियाणा में कहाँ पर? सिरसा जिले में। ठीक है, कहाँ स्थित है? सिरसा जिले में। देखो, ये जो घग्गर नदी है वो हिमाचल प्रदेश से निकलती है, उसके बाद में पंजाब में बहती है, फिर हरियाणा में प्रवेश करती है और लास्ट में राजस्थान में प्रवेश करती है। ठीक है, तो ये जो घग्गर नदी है वो हिमाचल प्रदेश से निकलती है और राजस्थान तक आती है, लेकिन कभी-कभी ज़्यादा बाढ़ की वजह से या ज़्यादा वर्षा होने की वजह से इसका पानी पाकिस्तान में भी प्रवेश कर जाता है। ठीक है, तो पहले तो ये देखते हैं कि ये जो घग्गर नदी है इसका उद्गम स्थान कहाँ है, यानी कि ये हिमाचल प्रदेश से कहाँ से निकलती है, कौन सी पहाड़ियों से निकलती है, उस चीज़ को भी हम देखते हैं। ठीक है, तो घग्गर नदी शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती है। देखो, शिवालिक की पहाड़ियाँ क्या हैं उनको भी हम समझ लेते हैं कि जब हिमालय का निर्माण हुआ था तो हिमालय में चार पर्वत श्रेणियों का निर्माण हुआ है। चार पर्वत श्रेणी कौन कौन सी? तो सबसे ऊपर में जो ट्रांस हिमालय का निर्माण हुआ है, उसके जस्ट नीचे ग्रेट हिमालय का निर्माण हुआ है, फिर मध्य हिमालय का मिड हिमालय बोलते हैं जिसको हम, उसका निर्माण हुआ है, उसके नीचे फिर शिवालिक पहाड़ियों का निर्माण हुआ है। देखो, शिवालिक पहाड़ियाँ भी हिमालय का ही हिस्सा है, ठीक है, लेकिन ये एक अलग पर्वत श्रेणी है, इन सब की अलग अलग विशेषताएं हैं। ठीक है, तो ये जो घग्गर नदी निकलती है वो शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती है। तो शिवालिक की पहाड़ियाँ सतत नहीं है, ये कटी फटी पहाड़ियाँ हैं। ठीक है, और इनकी जो छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं उनको अलग अलग नाम दिया गया है। तो ऐसा ही एक नाम है कालका पहाड़ियाँ, जो कि कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, तो इस कालका पहाड़ी से निकल के आती है घग्गर नदी। ठीक, तो ये आपको याद रखना है कि घग्गर नदी का उद्गम स्थल कौन सा है, तो कालका पहाड़ियाँ हैं। और कालका पहाड़ियाँ कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, ये कालका पहाड़ियाँ हिस्सा किसका है? तो शिवालिक का हिस्सा है। तो शिवालिक की पहाड़ियाँ हैं उनका हिस्सा है, तो ये भी याद रखना। ठीक है, देखो दूसरी चीज़, इसका प्रवाह क्षेत्र कौन कौन सा है? तो मैंने बताया कि हिमाचल प्रदेश से निकलती है, उसके बाद में पंजाब, फिर हरियाणा, उसके बाद राजस्थान में आती है, ठीक है। और कभी कभार ऐसा देखा जाता है कि जब वर्षा ज़्यादा होती है तो ये पाकिस्तान में भी प्रवेश कर जाती है। तो प्रवाह क्षेत्र है हिमाचल प्रदेश, ठीक है, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, ठीक है। और राजस्थान में कहाँ से प्रवेश करती है, ये इंपॉर्टेंट है कि कहाँ से प्रवेश करती है, ये हनुमानगढ़ जिले से प्रवेश करती है। और हनुमानगढ़ जिले में एक गांव है जिसका नाम है तलवाड़ा गांव, ठीक है। तो तलवाड़ा गांव से ये राजस्थान में प्रवेश करती है, ठीक है। और ख़त्म कहाँ पे होती है, तो गंगानगर का, गंगानगर की एक तहसील है जिसको बोलते हैं अनूपगढ़, ठीक है। अनूपगढ़ तहसील में जाकर ये समाप्त हो जाती है। लेकिन ऐसा देखा गया है कि जब बहुत ज़्यादा बारिश होने की वजह से या बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होने की वजह से इसका कुछ पानी पाकिस्तान में भी प्रवेश कर जाता है, ठीक है। देखो इसका जो प्राचीन नाम है वो क्या है, दस द्वैती नाम है, ठीक है। यानी कि वैदिक साहित्य में इसको दस द्वैती बोला गया है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, दस द्वैती किसका नाम है, घग्गर नदी का नाम है। इसका दूसरा नाम देखो हक्कर भी है, या हक्कर या हकरा, कभी कभी आपको हक्कर भी मिलेगा, कहीं कहीं हकरा भी देखने को मिलेगा। तो इसका नाम हकरा नदी भी है, ठीक है। आजकल इसको मर्त नदी भी कहा जाता है क्योंकि ये जो विलुप्त हो चुकी है, विलुप्त होने के कगार पर है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है घग्गर नदी के बारे में। देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। देखो Stockholm international peace research संस्थान की 2023 की रिपोर्ट के आधार पर 2022 में प्रतिरक्षा पर खर्च करने के मामले में भारत का स्थान कौन सा रहा है, ठीक है। यानी कि एक संस्था है जो कि एक इंटरनेशनल संस्था है जिसका नाम है स्टॉकहोम पीस रिसर्च संस्थान, ठीक है। ये Stockholm international peace research research संस्थान जिसने 2023 में हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट में दुनिया के उन देशों को शामिल किया गया है जो रक्षा पर सबसे ज़्यादा खर्च करते हैं, यानी कि इसमें रक्षा पर सबसे ज़्यादा खर्च करने वाले पंद्रह देशों को शामिल किया गया है, ठीक है। तो उन पंद्रह देशों में भारत का स्थान कौन सा है ये अपने को देखना है। ऑप्शन में दिया गया है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक है। तो इस रिपोर्ट के अनुसार भारत जो रक्षा में यानी कि प्रतिरक्षा के मामले में जो खर्च करता है उसमें अगर बात करें तो भारत का जो स्थान है वो चौथा है, ठीक है। तो पहले स्थान पर कौन रहा है ये जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि प्रथम स्थान पर कौन है, ठीक है। तो प्रथम स्थान पर लिख लेना कि अमेरिका है। कौन है? अमेरिका है, ठीक है। उसके बाद दूसरे स्थान पर कौन है? तो दूसरे स्थान पर चीन है, ठीक है। उसके बाद तीसरे स्थान पर रूस है और चौथे स्थान पर नंबर आता है भारत का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है इस रिपोर्ट से संबंधित कि रक्षा क्षेत्र के मामले में सबसे ज़्यादा खर्च कौन करता है, तो अमेरिका करता है, ठीक है।
तो इस रिपोर्ट में यही बोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में खबरों में देखी गई मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ठीक है, यानी कि जो मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना शुरू की गई है राजस्थान सरकार द्वारा, ठीक है, उसके बारे में चार कथन दिए गए हैं, उनमें से एक असत्य है, उसका अपने को चुनाव करना है। ठीक है, देखो पहला जो कथन है कि योजना का शुभारंभ उनतीस नवंबर 2022 को किया गया था। कब किया गया था? 29 नवंबर 2022 को। तो पहला कथन देखो बिल्कुल सत्य है, इस योजना का शुभारंभ 2022 में हुआ है, नवंबर 2022 में मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा किया गया है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है कि राजकीय विद्यालयों में केवल आठवीं तक के जो बच्चे हैं उनको निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण किया जाएगा। ठीक है, तो देखो दूसरा जो कथन है वो भी बिल्कुल सत्य है, क्योंकि इसके तहत, इस योजना के तहत क्या किया जाएगा, जो सरकारी विद्यालय हैं उनमें आठवीं तक जो बच्चे पढ़ते हैं उनको निःशुल्क यूनिफॉर्म दी जाएगी। ठीक है, और कितनी यूनिफॉर्म दी जाएंगी उसके भी हम चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि वो अभी ऑप्शन में दिया गया है कि प्रति छात्र दो सेट दिए जाएंगे, तो बिल्कुल ये भी सही है कि प्रति छात्र कितने, दो सेट दिए जाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो हमारा है वो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में जीरो से छः वर्ष के बच्चों को, ठीक है, अंडरलाइन करना, जीरो से छः वर्ष के बच्चों को निःशुल्क यूनिफॉर्म दी जाएगी। ठीक है, तो देखो आंगनबाड़ी में जो बच्चे पढ़ते हैं, छोटे बच्चे, उनको भी इस योजना का लाभ मिलेगा, लेकिन वो जीरो से छः वर्ष के बच्चों को नहीं मिलेगा। तो फिर किसको मिलेगा? तो ये जो लाभ मिलने वाला है वो तीन से छः वर्ष के बच्चों को मिलेगा। ठीक है, यानी कि तीन वर्ष से छः वर्ष के जितने भी बच्चे हैं उनको इस योजना के तहत ड्रेस उपलब्ध करवाई जाएंगी, जो वहाँ की ड्रेस है, ठीक है, वो ड्रेस उपलब्ध करवाई जाएगी। और क्या प्रति बच्चे दो ड्रेस है, दो यूनिफॉर्म दी जाएंगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना के बारे में, जो कि हाल ही में चर्चा का मुद्दा रही है। ठीक है, ये जो सारी इन्फॉर्मेशन हम कवर कर चुके हैं कि इस योजना का शुभारंभ कब हुआ था, उनतीस नवंबर 2022 को। ये इसमें क्या किया जाएगा, तो जितने भी राजकीय विद्यालय, सरकारी विद्यालय, नोट इसको अंडरलाइन करना, प्राइवेट विद्यालयों को नहीं दिया जाएगा, सरकारी विद्यालयों को, और वो भी आठवीं तक के बच्चों को, आठवीं से ऊपर के जितने भी बच्चे हैं उनको यूनिफॉर्म नहीं दी जाएगी। ठीक है, तो आठवीं तक के बच्चों को निःशुल्क यूनिफॉर्म दी जाएगी, वो भी दो जोड़ी दी जाएंगी। उसके अलावा आंगनबाड़ी, जो आंगनबाड़ी केंद्र हैं उनमें भी तीन से छः वर्ष के बच्चों को ड्रेस उपलब्ध करवाई जाएंगी। तो ये सारी विशेषता रही है मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना की। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में चर्चा में रही मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना का संबंध किससे है? ठीक है, तो ये जो योजना है वो भी चर्चा का मुद्दा रही है।
कौन सी योजना है? मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना। ये मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना है क्या, यानी कि इसका संबंध किससे है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। नवजात शिशुओं की देखरेख से संबंधित, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है स्कूली बच्चों की सेहत में सुधार से संबंधित। ऑप्शन नंबर सी है स्तनपान कराने वाली महिलाओं को उच्च पौष्टिक आहार प्रदान करने से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी है कि जो दुर्लभ बीमारी से ग्रसित शिशु हैं उनके निःशुल्क इलाज से संबंधित है, ठीक है। तो ये जो मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना है ये देखो राजस्थान सरकार की एक महत्वपूर्ण परियोजना है। इसका शुभारंभ भी कब हुआ था? 29 नवंबर 2022 को हुआ था, जब मुख्यमंत्री निःशुल्क यूनिफॉर्म वितरण योजना शुरू की गई थी, उसके साथ ही इसका शुभारंभ भी हुआ था, ठीक है। और ये दोनों न्यूज़ इंपॉर्टेंट रही है, अखबार में देखी गई है, ठीक है। तो ये जो योजना है वो किससे संबंधित है? ये स्कूली बच्चों में सेहत से सुधार से संबंधित है, यानी कि जो स्कूल के बच्चों को सेहत सुधारने के लिए इस योजना के तहत दूध प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। दूध बांटा जाता है, हर दिन एक गिलास दूध दिया जाता है उनको, ठीक है। तो इस योजना के बारे में कुछ अन्य चीज़ें भी देखते हैं, अन्य फैक्ट जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से उनको भी देख लेते हैं, ठीक है। पहली चीज़ तो इसका शुभारंभ कब किया गया था? 29 नवंबर 2022 को किया किसने था? तो माननीय मुख्यमंत्री ने किया था, ठीक है। इस योजना में देखो पहले क्या होता था, पहले सप्ताह में दो दिन बच्चों को दूध दिया जाता था, ठीक है, यानी कि एक गिलास दूध का दिया जाता था स्कूली बच्चों को, और वो भी सरकारी स्कूल के बच्चों को, ठीक है। कितना दूध दिया जाता था उसकी हम चर्चा करेंगे, यानी कि जो छोटी क्लासें हैं उनको कम दूध दिया जाता था, वो बड़ी क्लासों को ज़्यादा दिया जाता था, ठीक है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि इस योजना के तहत जब ये योजना शुरू की गई थी उस समय सप्ताह में दो दिन, यानी कि जो दो दिन कौन से, मंगलवार और शुक्रवार को, ठीक है। तो ये अंडरलाइन करना कि पहले क्या किया जाता था, मंगलवार और शुक्रवार को सप्ताह में दो दिन उनको दूध दिया जाता था, ठीक है, दूध का एक गिलास दिया जाता था। लेकिन वर्तमान में इसको बढ़ा दिया गया है, ठीक है। वर्तमान में ये जो अवधि है इसको बढ़ा दिया गया है, यानी कि सप्ताह में दो दिन नहीं, अब सप्ताह में छः दिन दूध दिया जाएगा, ठीक। तो अब क्या कर दिया कि सप्ताह में छः दिन दूध वितरित किया जा रहा है इस योजना के तहत। तो वो कक्षा एक से पाँचवीं तक के बच्चों को क्या किया जाएगा, प्रतिदिन पंद्रह ग्राम दूध दिया जाएगा। कितना? <clears throat> पंद्रह ग्राम दूध दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो छठवीं से आठवीं तक के बच्चे हैं उनको बीस ग्राम दूध दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना है उसके बारे में। ये सारी इंफॉर्मेशन, ये जो सारे फैक्ट हैं ये आपको याद रखने हैं, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आ सकते हैं, पुटअप हो सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। इसका थोड़ा सा स्वरूप चेंज किया जा सकता है कि मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना कब शुरू की गई है, ठीक है, किसने शुरू की है, ये किससे संबंधित है, ठीक है। इसमें जो बच्चों को दूध दिया जाता है वो मतलब कौन सी उम्र तक के बच्चों को दिया जाता है, कौन सी क्लास तक के बच्चों को दिया जाता है, ठीक है। तो एक से लेकर आठ तक के, आठ से ऊपर वालों को नहीं दिया जाता है, ये भी याद रखना। वो पिछली वाली योजना भी आठवीं क्लास तक थी और ये भी आठवीं क्लास तक है, ठीक है। तो दोनों योजनाओं के बारे में आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो चंद्रयान तीन के बाद ISRO Bhabha atomic research centre के साथ मिलकर परमाणु रॉकेट पर काम कर रहा है। ठीक है, ये जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ठीक है, तो अपने को ये देखना है कि जो भाभा एटॉमिक रिसर्च है इसका मुख्यालय कहाँ पर है, इसकी जो स्थापना की गई थी वो कब की गई थी, इसका वर्तमान अध्यक्ष कौन है और ये कार्य क्या करता है, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। पहले इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का मुख्यालय कहाँ पर है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, मुंबई, बेंगलुरु, नई दिल्ली और चेन्नई। ठीक है, तो इसका इसको देखो शॉर्ट में बार्क भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बार्क बोलते हैं। ठीक है, बी ए आर सी। ठीक है, यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय मुंबई में है। ये आपको याद रखना है कहाँ पर है, मुंबई में है। अब इसकी स्थापना देखते हैं कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। ठीक है, कब की गई थी? उन्नीस सौ चौवन में। तीन जनवरी उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना की गई थी। जब भी इसको स्थापित किया गया था उस समय इसका नाम ये नहीं था कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर इसका नाम नहीं था। तो फिर क्या था इसका नाम? तो इसका नाम देखो क्या है कि <clears throat> परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठित संस्थान, जो कहाँ पर था? ट्रोम्बे में स्थापित किया गया था। ठीक है, और इसका मुख्यालय भी यहीं है ट्रोम्बे में। ठीक है, और ट्रोम्बे कहाँ है? मुंबई में ही है। ठीक है, एक मुंबई में एक जगह का नाम है ट्रोम्बे, जहाँ पर इसका मुख्यालय स्थापित किया गया है और यहीं पे इसकी स्थापना की गई थी। ठीक, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। देखो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने क्या किया, इसका नाम चेंज कर दिया। कब नाम चेंज कर दिया? उन्नीस सौ सड़सठ में इसका नाम चेंज कर दिया। और नाम चेंज करके अब क्या बोला गया इसको? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, यानी कि बार्क कर दिया गया है। ठीक है, तो बार्क नाम कब रखा गया है ये भी आपको याद रखना है। उन्नीस सौ सड़सठ में रखा गया था। और पहले जब इसकी स्थापना हुई थी तब इसको क्या बोला जाता था वो भी याद रखना है। स्थापना कब हुई थी उसको भी याद रखना है। देखो वर्तमान अध्यक्ष इंपॉर्टेंट है, वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान अध्यक्ष अजीत कुमार मोहंती हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। देखो बार्क का उद्देश्य क्या है, ठीक है, ये बार्क काम क्या करता है, ये जो परमाणु अनुसंधान रिसर्च सेंटर बनाया गया है, ठीक है, ये काम क्या करता है। ठीक, तो देखो इसका जो मुख्य कार्य है वो ये है कि भारत में जितनी भी परमाणु ऊर्जा है, ठीक है, उसका विकास करना है, उसके विकास के रास्ते तलाशने हैं और भारत को परमाणु ऊर्जा के जो उपयोग है उसकी ओर ले जाना है उसको। ठीक है, यानी कि परमाणु ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देना इसका एक मुख्य उद्देश्य रहा है। ठीक, तो बात करते हैं इसरो के बारे में भी कि इसरो भी एक महत्वपूर्ण एजेंसी है, भारत की स्पेस एजेंसी है। कि इसका मुख्यालय कहाँ है इसरो का? तो देखो इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है। और इसरो की स्थापना कब की गई थी? ये जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है, ठीक है, उसके लगभग पंद्रह साल बाद में की गई थी, यानी कि कब?
कि जो भाभा परमाणु रिसर्च सेंटर की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई और इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में की गई है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि इसरो की स्थापना कब की गई है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई है, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो मुख्यालय बेंगलुरु में है। ये जो इसरो है ये भारत की एक स्पेस एजेंसी है। इसका मुख्य कार्य क्या है, तो स्पेस में संभावनाओं को तलाशना है, भारत को स्पेस के क्षेत्र में मतलब विश्व के सामने प्रस्तुत करना है, ठीक है। और ये सारे कार्य रहे हैं। इसके अगर वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो वर्तमान अध्यक्ष क्या है, श्री एस सोमनाथ इसका वर्तमान अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो ये दोनों अध्यक्षों के बारे में आपको याद रखना है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखो राजस्थान राज्य जो महिला आयोग है उसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, सिर्फ आंसर देना है कि इसका वर्तमान अध्यक्ष कौन है। तो राजस्थान महिला आयोग की जो वर्तमान अध्यक्ष है वो श्रीमती रेहाना रियाज चिश्ती है, ठीक है। कौन है? श्रीमती रेहाना रियाज चिश्ती वर्तमान अध्यक्ष है किसकी? राजस्थान महिला आयोग की, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का ऐतिहासिक स्थल मानगढ़ किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो ये भी फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको आंसर करना है कि राजस्थान का जो ऐतिहासिक स्थल मानगढ़ है वो कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो ये कहाँ स्थित है? ये देखो बांसवाड़ा जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बांसवाड़ा जिले में स्थित है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज के अखबार में इम्पोर्टेंट रही हैं एग्जाम की दृष्टि से, जो कि आपको याद रखना है, ठीक। और हम क्या करेंगे महीने के लास्ट में, ठीक है, ये जितने भी क्वेश्चन हैं इनका एक बार रिवीजन कर लेंगे फिर से, ताकि फिर से रिकॉल हो और चीज़ें हम भूले नहीं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही है, बाकी नेक्स्ट डे मिलते हैं अगले दिन के करंट अफेयर के साथ। Thank you.